सब्सक्राइब नहीं करोगे तो मुझसे कैसे मिलोगे? Hi everyone, welcome back my YouTube channel Vineeta Maurya apni rasoi. आज मैं आपके साथ बहुत ही ख़ास तरह की प्याज और टमाटर की चटनी की रेसिपी को शेयर करने वाली हूँ। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ में शेयर करें। तो आइए देखते हैं ये टमाटर और प्याज की चटनी कैसे बनेगी। चटनी बनाने के लिए हम एक कढ़ाई रखेंगे गैस पर। कढ़ाई गर्म हो गई है। अब इसमें हम डालेंगे फोर टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल। आप कोई भी तेल इस्तेमाल कर सकते हैं इस चटनी को बनाने के लिए। तेल को गर्म होने देंगे। अब इसमें हम ऐड कर रहे हैं वन टेबल स्पून जीरा। जीरे को चटकने देंगे। जीरा अच्छे से हो गया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे पाँच कटे हुए प्याज। हमने यहाँ पर प्याज को इस तरह से रफली चॉप कर लिया है लंबाई में। आप प्याज को बहुत ज़्यादा बारीक मत करिएगा क्योंकि हमें प्याज को अभी पीसना है। हमें यहाँ पर प्याज का कलर नहीं चेंज करना है, बस हमें यहाँ पर प्याज को हल्का सा सॉफ्ट करना है। हम इसे एक मिनट तक भूनेंगे और इसे हल्का सा हम सॉफ्ट कर लेंगे। अब इसमें हम ऐड कर देंगे तीन लाल मिर्ची खड़ी। लाल मिर्ची की क्वांटिटी आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग रहेगी, जैसा तीखा आप पसंद करते हो। लाल मिर्ची डालने के बाद इसे भी हम अच्छे से प्याज के साथ में भून लेंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे चार रफली चॉप किए हुए टमाटर। टमाटर को भी हम प्याज के साथ में अच्छे से भून लेंगे। ये जो टमाटर और प्याज की चटनी है एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल में बनेगी। इसका टेस्ट और टेक्सचर बिल्कुल रेस्टोरेंट की तरह ही होगा। जब आप रेस्टोरेंट में जाते हैं तो इडली और डोसा के साथ में आपको एक लाल रंग की चटनी सर्व की जाती है, वो यही चटनी होती है प्याज और टमाटर की। ये चटनी बिल्कुल रेस्टोरेंट की तरह ही बनके तैयार होगी। और ये हमने प्याज और टमाटर को अच्छे से भून लिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे वन टेबल स्पून नमक। नमक आपके स्वादानुसार रहेगा। वैसे इस चटनी में नमक लाइट ही अच्छा लगता है। नमक डालने के बाद हम इसे एक मिनट तक और भून लेंगे। टमाटर और प्याज अच्छे से गल गए हैं। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसे हम ठंडा कर लेंगे। फिर इसे हम एक मिक्सी जार में डालकर पीस लेंगे। और ये टमाटर और प्याज अच्छे से ठंडे हो गए हैं। अब इनको हम एक मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। प्याज और टमाटर को हम इस जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसे ट्रांसफ़र करने के बाद हम इसे अच्छे से पीस लेंगे। पीसते समय हम पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे, नहीं तो चटनी गीली हो जाएगी और खाने में अच्छी नहीं आएगी। और ये हमने प्याज और टमाटर को जार में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे वन टेबल स्पून भीगी हुई चने की दाल। चने की दाल से इस चटनी में बहुत ही बढ़िया टेस्ट और टेक्सचर आता है। दाल को डालने के बाद हम चटनी को पीस लेंगे। और ये हमने चटनी को पीस कर तैयार कर लिया है। चटनी का टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आया है। अब हम चटनी को देंगे तड़का। तड़का देने के लिए हमने तड़का पैन को गैस पे रख दिया है। वन टेबल स्पून तेल डाल दिया है।
तड़का देने के लिए आप सरसों के तेल का मत इस्तेमाल करिएगा, नहीं तो चटनी खाने में अच्छी नहीं आएगी। वन टेबल स्पून काली सरसों डाल देंगे। सरसों को हम चटकने देंगे। सरसों के होने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे कुछ करी पत्ते। अगर आपके पास फ्रेश करी पत्ता नहीं है तो आप सूखे करी पत्ते का भी इस्तेमाल कर सकते हैं तड़का देने के लिए। हमने यहाँ पर फ्रेश करी पत्ते का इस्तेमाल किया है और ये तड़का हमारा रेडी हो चुका है। अब इसे हम डाल देते हैं चटनी में। चटनी में डालने के बाद हम इसे मिला लेंगे चलाते हुए चम्मच से। और ये हमने चटनी को अच्छे से मिला लिया है तड़के के साथ में। अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। और ये रेस्टोरेंट स्टाइल प्याज और टमाटर की चटनी बनके तैयार है। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ में शेयर करें। इसी तरह की नई वीडियो देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करें।
और अपने एक्सपीरियंस मेरे कमेंट सेक्शन में शेयर करें। मैं फिर से मिलती हूँ इसी तरह से अपनी एक नई वीडियो के साथ। Thank you, bye bye.